आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel theconcept a path for success में। HPGK Series के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Himachal Pradesh में जो Railway Lines हैं उनके बारे में। इस video lecture के थ्रू हम Himachal की रेलवेज के टॉप 35 MCQs का डिस्कशन करेंगे। चलिए शुरू करते हैं important and interesting video lecture. पहला प्रश्न है आपके पास, Himachal Pradesh में कुल कितनी Railway Lines हैं? दिए गए चार ऑप्शन में से सही आंसर है डी ऑप्शन। Himachal Pradesh में कुल चार Railway Lines हैं। D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, Himachal Pradesh की सबसे पुरानी रेलवे लाइन कौन सी है? तो इन चार में से सबसे पुरानी रेलवे लाइन है Himachal Pradesh की ए ऑप्शन, कालका शिमला रेलवे लाइन Himachal Pradesh की सबसे पहली रेलवे लाइन है। A is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, Himachal Pradesh की सबसे लंबी रेलवे लाइन कौन सी है? Himachal Pradesh की सबसे लंबी रेलवे लाइन है Pathankot Jogindernagar railway line. So B is the correct answer. Pathankot Jogindernagar railway line की लंबाई है 113 किलोमीटर। अगला प्रश्न है आपके पास, उन्ना नंगल रेलवे लाइन जो है इसका उद्घाटन किस वर्ष किया गया? तो उन्ना नंगल रेलवे लाइन का उद्घाटन किया गया, इन चार में से सही ऑप्शन है डी, 11 जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे में उन्ना नंगल रेलवे लाइन का उद्घाटन किया गया। D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, भानुपल्ली बिलासपुर बैरी रेलवे लाइन का पहला सर्वे किस वर्ष किया गया? तो इस रेलवे लाइन का पहला सर्वे किया गया 1985 में। A is the correct answer, 1985। अगला प्रश्न है आपके पास, पठानकोट जोगिंदर नगर रेलवे लाइन की लंबाई कितनी है? तो इनमें से सही आंसर है पठानकोट जोगिंदर नगर रेलवे लाइन की लंबाई है 113 kilometre. D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, पठानकोट जोगिंदर नगर रेलवे लाइन की कंस्ट्रक्शन किस वर्ष शुरू की गई? तो इसका जो कंस्ट्रक्शन का वर्क है वो शुरू किया गया सी ऑप्शन 1926 में। C is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, पठानकोट जोगिंदर नगर रेलवे लाइन को ट्रैफिक के लिए ओपन किस वर्ष किया गया? तो इस रेलवे लाइन को ट्रैफिक यानी यातायात के लिए ओपन किया गया 1929 में। 1 अप्रैल 1929 में इस रेलवे लाइन को शुरू किया गया। D is the correct answer.
अगला प्रश्न है आपके पास, वर्तमान समय में पठानकोट जोगिंदर नगर रेलवे लाइन पे कितनी टनल्स हैं? तो इस पठानकोट जोगिंदर नगर रेलवे लाइन पे कुल सुरंगें मिलेंगी वर्तमान समय में दो। B is the correct answer, two tunnels. अगला प्रश्न है आपके पास, पठानकोट जोगिंदर नगर रेलवे लाइन पे कुल कितने पुल हैं? तो टोटल ब्रिजेस मिलेंगे आपको पठानकोट जोगिंदर नगर रेलवे लाइन पे 993, नौ सौ तिरानवे ब्रिजेस हैं इस रेलवे लाइन पे। D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, नैरो गेज रेलवे लाइन पे भारत का सबसे लंबा पुल कौन सा है? तो नैरो गेज रेलवे लाइन पे भारत का सबसे लंबे पुल का नाम है Gaj bridge. B is the correct answer. ये आपको मिलेगा कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में पठानकोट जोगिंदर नगर रेलवे लाइन के ऊपर। B is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, पठानकोट जोगिंदर नगर रेलवे लाइन का निर्माण किस उद्देश्य से किया गया था? तो इस रेलवे लाइन को बनाने का मेन पर्पस था टू कैरी रॉ मटेरियल, कच्चे माल को ले जाने के लिए। D is the correct answer. ये कच्चा माल किसके लिए लेके जाना था? जो शानन हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है जोगिंदर नगर में, उसके कंस्ट्रक्शन के लिए। So D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, किस वर्ष पठानकोट जोगिंदर नगर रेलवे लाइन को प्रपोजल में डाला गया कि उसको भी यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट की सूची में इंक्लूड किया जाए? हालांकि किया नहीं गया है, पर प्रपोजल कब दिया गया था? तो इसका प्रपोजल दिया गया था फरवरी 1909 में। So C is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, पहली ट्रेन शिमला किस वर्ष पहुंची? तो शिमला में पहली ट्रेन पहुंची थी 1906 में। B is the correct answer, nineteen twenty, nineteen zero six. अगला प्रश्न है आपके पास, कालका शिमला रेलवे लाइन पे जो पहले यात्री थे वो कौन थे? तो इस रेलवे लाइन पे पहले यात्री का नाम है Lala Ram Narayan. A is the correct answer. ये एक वाइन कॉन्ट्रैक्टर थे और ये संबंध रखते थे कहाँ से? डिस्ट्रिक्ट सोलन से। अगला प्रश्न है आपके पास, कालका शिमला रेलवे लाइन का शुभारंभ कब किया गया या किसने किया? कालका शिमला रेलवे लाइन का उद्घाटन किया गया था उस समय के वाइसरॉय लॉर्ड कर्जन के द्वारा। B is the correct answer, Lord Curzon. अगला प्रश्न है आपके पास, कालका शिमला रेलवे लाइन की लंबाई कितनी है? तो कालका शिमला रेलवे लाइन की कुल लंबाई मिलेगी आपको 96.54 kilometre. A is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, शुरुआत में कालका शिमला रेलवे लाइन पे कितनी टनल्स थी? तो शुरुआत में कालका शिमला रेलवे लाइन पे जो कुल सुरंगें थी वो थी 107। A is the correct answer, 107 tunnels.
अगला प्रश्न है आपके पास, वर्तमान समय में कालका शिमला रेलवे लाइन पे कितनी टनल्स हैं? तो वर्तमान समय में कालका शिमला रेलवे लाइन पे जो कुल टनल्स मिलेंगी वो है 102। D is the correct answer, 102। अगला प्रश्न है आपके पास, कालका शिमला रेलवे लाइन पे जो बड़ोग टनल है उसका पूर्ण निर्माण किसके द्वारा किया गया या कंप्लीट किसके द्वारा की गई? तो कालका शिमला रेलवे लाइन पे जो बड़ोग टनल है इसका इसको पूरा कंप्लीट किया गया था बाबा भलकू राम के द्वारा। C is the correct answer, Baba Bhalku Ram. अगला प्रश्न है आपके पास, कालका शिमला रेलवे लाइन पे कुल ब्रिजेस कितने हैं, कुल पुल कितने मिलेंगे इस रेलवे लाइन के ऊपर? तो इस रेलवे लाइन के ऊपर कुल ब्रिजेस हैं 869। A is the correct answer, 869। अगला प्रश्न है आपके पास, कालका शिमला रेलवे लाइन को बनाने का सर्वप्रथम आइडिया दिल्ली गैजेट में किस वर्ष पब्लिश किया गया? तो इस रेलवे लाइन को बनाने के लिए सर्वप्रथम आइडिया पब्लिश किया गया 1847 में दिल्ली गैजेट में। So B is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, किस वर्ष कालका शिमला रेलवे लाइन को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में इंक्लूड किया गया? तो इस रेलवे लाइन को इंक्लूड किया गया था 23 जून 2008 में, 23 जून 2008। B is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, बाबा भलकू राम जिन्होंने अंग्रेजों की मदद की थी कालका शिमला रेलवे लाइन पे उस रेलवे लाइन को पूरा करने के लिए किसकी मदद से? तो उन्होंने बड़ोग टनल का दूसरा किनारा जो था उसको फाइंड आउट किया था सिर्फ एक छड़ी की मदद से। So D is the correct answer, with the help of a stick. अगला प्रश्न है आपके पास, कालका शिमला रेलवे लाइन पे सबसे लंबी टनल कौन सी है? लॉन्गेस्ट टनल है कालका शिमला रेलवे लाइन पे, उसका नाम है Badog tunnel. D is the correct answer, Badog tunnel. इस टनल की लंबाई है 1143 metre. So D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, कालका शिमला रेलवे लाइन पे जो बड़ोग टनल है इसकी लंबाई कितनी है? अभी हमने इसके बारे में देखा। So B is the correct answer, 1143 metre, B correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, बड़ोग टनल का दूसरा किनारा प्राप्त ना कर पाने के कारण किसने सुसाइड कर लिया था, यानी आत्महत्या किसने की कि जिस पर्सन के द्वारा बड़ोग टनल का दूसरा किनारा उसको कंस्ट्रक्शन के दौरान नहीं मिल रहा था, तो उसका नाम था captain Badog. C is the correct answer, captain Badog.
अगला प्रश्न है आपके पास, उस रेल मंत्री का नाम बताइए जिसने ऊना नंगल रेलवे लाइन का शुभारंभ किया था। तो उस समय के रेल मंत्री का नाम है जानेश्वर मिश्रा। 1991 में भारत के रेल मंत्री थे जानेश्वर मिश्रा, इनके द्वारा इस रेलवे लाइन का उद्घाटन किया गया। C is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, शुरुआत में ऊना नंगल रेलवे लाइन का लंबाई कितनी थी जब इसका शुभारंभ किया गया? तो इनिशियली जो लेंथ थी ऊना नंगल रेलवे लाइन की वो थी 14 kilometre. D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, कालका शिमला रेलवे लाइन किस डिवीजन के अंतर्गत आता है? तो ये रेलवे लाइन आती है आपकी अंबाला डिवीजन के अंतर्गत। A is the correct answer, Ambala division. अगला प्रश्न है आपके पास, ऊना नंगल रेलवे लाइन किस डिवीजन के अंतर्गत आती है? तो ऊना नंगल रेलवे लाइन जो आती है ये भी अंबाला डिवीजन के अंतर्गत। A is the correct answer, Ambala division. अगला प्रश्न है आपके पास, पठानकोट जोगिंदर नगर रेलवे लाइन किस डिवीजन के अंतर्गत आती है? तो पठानकोट जोगिंदर नगर रेलवे लाइन ये आती है आपकी फिरोजपुर डिवीजन के अंतर्गत। D is the correct answer, Firozpur division. अगला प्रश्न है आपके पास, जो Himachal Pradesh की रेलवे लाइंस हैं वो भारत की किस रेलवे जोन के अंतर्गत आती है? तो ये आती है नॉर्दर्न रेलवेज यानी उत्तरी रेलवे जोन के अंतर्गत। A is the correct answer. तो इस तरह से इस video lecture में हमने Himachal Pradesh की जो Railway Lines हैं उनके टॉप 30 MCQs देखे। ये आपके सभी एचपी गवर्नमेंट के एग्जाम, hppolice, SSC सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। video lecture को लाइक करें, अपने वैल्यूएबल कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा video lecture को शेयर करें और आपके अपने YouTube channel theconcept a path for success को शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank You. जय हिंद, जय भारत, जय Himachal.